हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि meesho का अकाउंट कैसे बनाए। तो meesho पर कोई भी सामान ऑर्डर करेंगे तो आपने फर्स्ट अकाउंट बनाना होगा। तो meesho का अकाउंट बनाने के लिए आपने क्या करना, प्ले स्टोर को ओपन कर लेना और यहाँ से आपको meesho को इंस्टॉल कर लेना। हमारा यहाँ पे ओपन लिखा रहा तो आपको यहाँ पे इंस्टॉल लिखाएगा, तो आपको यहाँ से meesho को इंस्टॉल कर लेना। फिर आपको यहाँ से मिनिमाइज कर लेना और यहाँ से आपको meesho ऐप को ओपन कर लेना। तो जस्ट मैंने meesho ऐप को ओपन कर लिया। meesho ऐप ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है चूज लैंग्वेज, मतलब आप meesho ऐप कौन सा लैंग्वेज में यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश को सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया। फिर आपके सामने देखिए मैंने लैंग्वेज सेलेक्ट कर लिया। फिर आपके सामने यहाँ पे meesho का अकाउंट ओपन हो जाएगा। फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आपको राइट साइड में कॉर्नर में अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना। फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ साइन अप का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपको साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, देखिए मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर डालना है, जो भी आपका फ़ोन नंबर होगा आपको यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर को डाल लेना है। तो मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। फ़ोन नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और उसी नंबर पे आपका कोड जाएगा। तो आपका अगर दूसरे मोबाइल फ़ोन में रहेगा तो आपको यहाँ पे डालना होगा कोड। अगर आपका इसी मोबाइल फ़ोन में सिम लगा रहेगा तो आपको यहाँ पे खुद वो ऑटोमेटिक मतलब आपका जो कोड ले लेगा, हमारा ऑटोमेटिक ले लिया। फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे देखिए, आपको प्रोफाइल के सामने आपको यहाँ पे तीर का आइकन बना हुआ छोटा सा, सिंपली आपको तीर वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट क्या करना, ऐड पिक्चर पे क्लिक कर लेना और यहाँ से आपको पिक्चर को मतलब सेलेक्ट कर लेना। यहाँ से आपको अलाउ कर लेता हूँ मैं और यहाँ से गैलरी ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको पिक्चर को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक पिक्चर को ले लेता हूँ। फिर आपको यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्रॉप कर लेना। पिक्चर ऐड करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट में लिखा हुआ फुल नेम, मतलब आप कौन सा नाम से अपने अकाउंट को चलाना चाहते हैं, आपको यहाँ पे अपना नाम को लिख लेना। फिर आता है यहाँ पे ईमेल आईडी, जो भी आपका ईमेल आईडी होगा आपको यहाँ पे डाल लेना, ठीक है। फिर आता है यहाँ पे जेंडर, मतलब आप मेल हो या फीमेल, तो मैं यहाँ पे मेल को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। फिर आता है यहाँ पे लैंग्वेज स्पोकिंग, मतलब आप कौन सा लैंग्वेज से meesho को चलाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे दो लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना। फिर आपको यहाँ पे ओके कर लेना, ठीक है। फिर आता है यहाँ पे देखिए my business, ये दो ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं, अगर आप बिजनेस करते हो तो आपको यहाँ पे my business name पे अपना नाम को डाल लेना, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट जो है मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आता है फिर पिन कोड, आपका ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको यहाँ पे क्या करना, अपना पिन कोड जो भी होगा आपको यहाँ पे पिन कोड डाल लेना, ठीक है। फिर आता है यहाँ पे सिटी, जो भी आपका सिटी होगा आपको यहाँ पे डाल लेना। फिर आता है यहाँ पे स्टेट, जो भी आपका स्टेट होगा आपको यहाँ पे स्टेट अपना डाल लेना, ठीक है। यहाँ से आपको स्टेट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो इतना कुछ मैं डाल लेता हूँ, ठीक है।
मैंने यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन डाल लिया है, आपने भी डाल लेना। फिर आपको सेव का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो देख सकते हैं हमारा प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन जो अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है। फिर आपने क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो आपका अकाउंट बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही आसानी तरीके से आप meesho में कोई भी सामान को आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया। तो वीडियो को एक लाइक कर दे, एक प्यारा सा कॉमेंट कर दे और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दे। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो मुझे कॉमेंट करना, मैं आपका रिप्लाई दूंगा। तो चलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपना ख्याल रखना।